नविश्कार मैरेचा सिंग आप सभी को नविरात्री की धेर सारी शुप कामनाई मा की नवी शक्ती का नाम सिध्धी दात्री है अपने इस विग्र स्वरूप से मा अपने भात्नों को व्रम्हांड की सभी सिध्धियां प्रदान करती है भगवान शिव ने भी उनके इसी रूप की क्रिपा से सिध्धियों को प्राप्त किया था जिसके फलस्वरूप भगवान शिव का आधा शरीर देवी का हुआ और वे लोक में अर्ध नारिश्वर के रूप में स्थापित होए नवरात्रे पूजन की नवरेदिन भक्त और योगी साधक मा के इसी रूप की शात्रिय विधी विधान से पूजा करते हैं जो की चतुर भुज और सिंग वाहिनी है गति के समय मा सिंग पर तथा अचला रूप में कमल पुष्व के आसन पर बैठती है मा के एक और एक हाथ में चक्र और दूसरे हाथ में गदा रहता है वहीं दूसरे और के एक हाथ में शंक और दूसरे हाथ में कमल पुष्व विध्यमान रहता है मान्यता है कि इस दिन जो भक्त विधी विधान और पूरी निष्ठा के साथ मा के उपासना करता है उन्हें सभी सिद्धियों की प्राप्ती हो जाती है इतना ही नहीं मा सिद्धी दात्री शोक रोग एवं भैसे मुक्ति भी देती है आई ये जानते हैं मासिधि धातरी की आठ्सिधियां मंत्र और आर्थी मासिधी धातरी की पूजा विधी इस दिन सुबह जल्दी उठ जाए और साफ सुत्री वस्त्र धारंन कर ले साथ ही इसे दिन विशेष हवन करने का विधान है इसलिए हो सके तो मिट्टी की बेदी बनाएं या फिर तांबे के पात्र में हवन करें माताजे की चौकी पर मासिद्धी दात्रे की तस्वीर या मूर्ती स्थापित करें और दीपक धूप चलाएं माता को सिंदूर लगाएं और लाल पुष्ट में चड़ाएं इसके बाद दुर्गास सब्तुशती के पूर्ण पाट करें और फिर अंतिम में भोग लगाकर आर्थी करें साथ ही इस दिन कन्या पूजन करने का भी विशीश विधान है मासिद्धी दात्री का भोग मा को विभिन्य प्रकार के अनाज जैसे की हलवा पूरी चना खीर पूए आदि का भोग लगाएं मासिद्धी दात्री के मंतर सिद्ध गंधर्व यक्षाद्ययर्य सुरहर बरैरपी सेव्यमाना सदा भोया सिद्धधा सिद्ध दाइनी नवरात्र के सर्फ नवे दिन भी यदि कोई भक्त एकागरता और निच्ठा से मा की विधिवत पूजा करता है तो उसे सभी सिद्धियां प्राप्त हो जाती है शिष्टी में भक्त के लिए कुछ भी असंभब नहीं रहता है और शत्रू पर पूर्ण विज्वे प्राप्त करने का उसमें सामर्थ आ जाता है उसमें मा की शक्ति आ जाती है साथी मा की कृपा प्राप्ते करड़ी वाले साधक की सभी लौकिक तथा परालौकिक कामनाओं की पूर्ती हो जाती है फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों को जानगे के लिए आप देखते रहें सीरियोस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाँ